कि असलामु अलेकुम भाई और इजवन भुपाली हाजरे फिर से नाय वीडियो लेकर जिसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि पिछले हफ्ते जो वीडियो बनी थी उसके नीचे जो कमेंट आएंगे मैं उनके आप लोगों को जवाब दूंगा इंशालला ठीक है न लेकिन भाई अगर मैं पूरे कमेंट का जवाब देता हूं तो वीडियो जो है वह बहुत लंबी हो जाएगी और आप लोगों कोई मज़ा नहीं आएगा क्योंकि सबको पता है कि भाई सबके बस टाइम नहीं है और जल्ली यल्ली है ना लोग शॉट वीडियो देखना पस से यह बोल रहा है असलाम उलेकुम भाई आएम फ्रॉम बैंगलोर मुझे आपके हैल्प चाहिए भाई मेरे पास गोट से भाई उसके हाइड भी नहीं बढ़ रही है ना तो वेड गेन कर रहा है मैं लीवर टॉनिक भी दिया केल्शियम टॉनिक भी दिया सब अच्छा हो सकता है बाकी जब आप इतना सब कुछ कर रहा है तो उसमें वेड गेन तो होना चाहिए था ठीक है ना तो आप देख लीजे के ब्रीड आपकी कौन सी है ब्रीड हमें बताए उसके आद फिर इंशालला हम आपको तफसील से उसकी चीज़े बताएंगे इसके बाद दूस लिवर लिवर टॉनिक भी शुरू किया है ओस्टोवेड भी शुरू किया है क्या कि रहा है बकरे ने खाना बंद कर दिया है यह सब कुछ देने के बाद भी बकरे ने खाना बंद कर दिया तो भाई साबिर भाई चेक करेंगे बकरे को प्रॉब्लम क्या है कहीं वो बीमारी में तो नहीं है या उसके चाले वाले तो नहीं हो रहे हैं या आ रहे हैं हो सकता है दाइटों के है ना या पेड में कुस प्रॉबलम हो तो पहले आप वो बीमारी का पता लगाई है इंशालला फिर उसके आद हम आपको पूरी तफसील से जानकारी देंगे इसके बाद जैद खान हैं जैद खान बोल रहा है रिजवान भाई मेरे पास एक बकरी है जो बाराप पंडरा दिन में जनने वाली है उसके पिछले पेर में तकलीफ हो गई है यह से लग रा है जैसे उनमे वरम आ गया है दर्द है उनमे ठीक से चल नहीं पा रही है वह बहुत आराम से चल रही है जैसे बहुत दर्द हो क्या है नौर्मल नहीं पर नहीं पर 0 जैसे इन में भी होने लगता है तो आप परिशान ना हो गर्म पानी में हलका सा नमक डाल के सिकाई करें उसकी इंशालला आपको आराम लग जाएगा मतलब बकरी को आरम लग जाएगा स्वारी इसके बाद है टाइकून गॉट फॉर्म टाइकून गॉट फॉर्म बोल रहा है एक वीडियो एसी बनाओ बकरे की नेक और जालर पे वह कैसे बढ़ाएं बनाए तो टाइकून गॉट फॉर्म मेरा जावाब आपके लिए यह है कि आप सबसे पहले तो ब्रीड अच्छी खरीदे जैसे की कोटा या और मतलब है ना मालवा वगेरा जो अच्छी क्वालिट क्या कहते है चर्वी रहती है उसकी बनी होती है मैक्जिमम फेट तो उसके लिए आप है ना दूद और घी और जो तेल है इस पर फोकस करें इंशाल्ला इंशाल्ला आप लोगों को कोई भी इसी प्राब्लम नहीं होगी इसके बाद अगला कुश्यन है तारीख खान का तार हम सोचते हैं कि ना सब बता हमारा बक्रा जो लाग secondव घर हुते है उन जैसा बन जायी लें फासरा हर बक्रा चींग पयुकि नहीं पोच पाता है थे एकना सबसेंल तो आप अपने ब्रिड बताएं कि ब्रीड क्या है और आप लोग भी जो भी सवाल करते हैं तो इसके साथ अपने जानवर की ब्रीड भी है ना चलिए तो अब इंशालला बाकी नहीं तो रुख जाओ एक आद दो और पड़ी देता हूं में बी कॉम्प्लेक्स एंड मल्टिविटामिन इंजेक्शन एवरी मन्त तीन से पाच दिन दे सकते हैं क्या बिल्कुल दे दें तो और जादा अच्छा रहेगा बाकी इंजेक्शन के बराबरी नहीं कर सकता वह इंजेक्शन अलगी चीज़ है अलगी लेवल की चीज़ है डारेक्ट असर करने वाली लेकिन यह है कि वगेरा चुबाना हर महीने अपने जानवर की गरदन पर तो थोड़े से दिक्कत अब पर डिपेंड करती उसके जनेटिक्स क्या है उन पर डिपेंड करती है हाइट बढ़ाने का कोई तरीका नहीं इसके उपर दफसील से मैंने वीडियो भी बनाया है जिसको आप जाके चेक कर सकते हैं अपना क्या बोलते हैं प्ले लिस्ट में मेरे बकरा नॉलिज चैनल ठीकिए!